Bookshare की ओर से सभी को नमस्कार। मैं आज आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूँ, या फिर आप ऐसा कह सकते हैं कि एक नई वीडियो सीरीज़ लेकर आया हूँ। इस वीडियो सीरीज़ में हम एक नए रीडिंग एप्लीकेशन की बात करेंगे जिसका नाम है Dolphin Easy Reader. जो Bookshare के पुराने मेंबर्स हैं उन्हें पता होगा कि Dolphin Easy Reader हम रेकमेंड करते हैं क्योंकि वो एक बेस्ट रीडिंग एप्लीकेशन है एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए। लेकिन <clears throat> एक अच्छी खबर यह है कि Dolphin Easy Reader अब विंडोज़ के लिए भी उपलब्ध है और वो भी बिना किसी शुल्क के, फ्री में वो अवेलेबल है। तो इस वीडियो सीरीज़ में हम देखेंगे कि आप Dolphin Easy Reader कहाँ से डाउनलोड करेंगे, कैसे इंस्टॉल आप करेंगे इसे, साथ ही साथ इंस्टॉलेशन के बाद लॉगिन कैसे करेंगे Bookshare में, सर्च कैसे करेंगे किताबें, डाउनलोड कैसे करेंगे और इसी एप्लीकेशन से इसे पढ़ेंगे कैसे। इस एप्लीकेशन का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अब कंप्यूटर इस्तेमाल करते हुए भी आपको Bookshare की वेबसाइट पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी Dolphin Easy Reader app से आप तीनों ही काम कर पाएंगे, लॉगिन, सर्च, डाउनलोड और पढ़ना। तो बिना कोई और देरी करे हम इसका डाउनलोडिंग और इंस्टॉलेशन प्रोसेस आपको बताते हैं। तो इसको डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल पे लिखना पड़ेगा Dolphin Easy Reader for Windows. तो आप अपना पसंद का वेब ब्राउज़र खोल लीजिए और आप गूगल पे टाइप करिए Dolphin Easy Reader for Windows.
Taskbar. Unknown. Mozilla Fire. O. I. N. D. O. Mozilla Firefox. Dolphin Easy Reader for Windows. Clickable. Main landmark clickable download Easy Reader app for Windows heading level 3 visited link.
जैसे ही आप गूगल पे सर्च करेंगे आपको नंबर 3 प्रेस करना है जो ScreenReader users है, क्योंकि जो वेब रिजल्ट्स होते हैं गूगल में वो हेडिंग लेवल 3 पे होते हैं। तो आप डायरेक्ट 3 प्रेस करिए और आपको ये पहली लिंक देखने को मिलेंगी,
Visited link heading level 3 download Easy Reader app for Windows.
download Easy Reader app for Windows. इस पर एंटर करिए
Dolphin Computer Access busy. Banner.
तो डॉल्फिन कंप्यूटर एक्सेस ये कंपनी है EasyReader जिन्होंने बनाया है, इनकी आपको वेबसाइट मिल जाएंगी। अब इस वेबसाइट पे एक फॉर्म दिया गया है, वो आपको फॉर्म भरना है। आइए देखते हैं इस फॉर्म में आपको क्या क्या सवाल पूछे गए हैं।
Main landmark download Easy Reader app for Windows heading level 2.
आपको H दबाना है, ये हेडिंग मिलेंगी आपको, download Easy Reader app for Windows. Down arrow करिए,
Please complete the form below to download the Easy Reader app for Windows.
तो यहाँ पे इसके नीचे आपको फॉर्म फील्ड्स है, तो आपका first name,
Clickable first name.
last name,
Edit required in clickable last name.
आपका ईमेल आईडी, और ये भी पूछा है कि आप ईजी रीडर किसके लिए डाउनलोड कर रहे हैं। तो इसमें 3-4 ऑप्शन दिए गए हैं कि आप खुद के लिए फॉर your personal use, यानी कि आप खुद के लिए यूज़ कर रहे हैं, या फिर फॉर your child, यानी कि आप अपने बच्चे के लिए कर रहे हैं, या फिर आप किसी संस्था के लिए कर रहे हैं, या आप ट्रेनिंग पर्पस के लिए डाउनलोड कर रहे हैं। तो आप अपना उपयोगी जो ऑप्शन है वो आप इस पर चुनिए, और ऑप्शन चुनने के बाद
Register and download button.
आपको एक चेक बॉक्स चेक करना है।
Checkbox not checked required invalid entry. Star I have read and agree to the Dolphin. Link privacy policy and
तो डॉल्फिन की प्राइवेसी पॉलिसी और terms and conditions, I agree, ये चेक बॉक्स है, तो आपको इसे चेक करना है। और उसके बाद जैसे ही आप ये चेक बॉक्स चेक करेंगे, नीचे
link term button register and download.
आपको रजिस्टर एंड डाउनलोड का बटन मिलेगा। जैसे ही आप इसे प्रेस करेंगे तो आपने ऊपर जो ईमेल आईडी दिया वो ईमेल आईडी पर आपको एक ईमेल आएगा जिसमें डॉल्फिन की डाउनलोड लिंक मिलेगी। उस लिंक पे आप एंटर करेंगे तो सेटअप डाउनलोड हो जाएगा, जैसे मैंने यहाँ कर रखा है। तो हम ये हो गई आपकी डाउनलोड प्रोसेस। एक बार मैं शॉर्ट में फिर से दोहरा रहा हूँ, आपको गूगल पे Dolphin easy reader for Windows लिखना है, पहला ही हेडिंग आएगा, हेडिंग लेवल 3 पे, उस पर जाना है, फॉर्म भरना है। फॉर्म भरने के बाद आपको डाउनलोड लिंक डॉल्फिन जो कंपनी है वो ईमेल कर देंगी और वहाँ से आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड होने के बाद आपका सेटअप जो है डाउनलोड्स फोल्डर में मिलेगा। तो मैं डाउनलोड्स फोल्डर खोल लेता हूँ।
Taskbar. Easy Reader for Windows 10.07.exe 1 of
ये आपका जो सेटअप है easy reader for Windows, हाल फिलहाल में अभी 10.07 वर्जन चल रहा है, फिर इसके अपडेट भी आते रहते हैं। तो ये लेटेस्ट वर्जन अभी 10.07 है। तो इस पर एंटर करेंगे और इंस्टॉलेशन प्रोसेस अब हम स्टार्ट करते हैं। तो ये मैंने दबा दिया एंटर।
Dolphin Easy Reader Setup. Close button Alt plus C.
तो ये डॉल्फिन ईजी रीडर सेटअप खुला है, क्लोज बटन पे फोकस है, एक बार टैप करिए
Edit read only multi-line selected 17.
और एक बार टैप करिए।
I agree to the license terms and conditions checkbox not checked Alt plus A.
ये आपको चेक बॉक्स चेक करना है
Space. Checked.
और एक फिर टैब
Options button Alt plus O.
और एक बार टैब,
Install button Alt plus I.
ये आपका इंस्टॉल बटन मिल गया। अब ये इंस्टॉल बटन पे हम एंटर कर देते हैं।
Unavailable. Unknown.
यहाँ आप एक चीज़ ध्यान रखिए कि इंस्टॉलेशन प्रोसेस करने के टाइम पर भी आपका जो कंप्यूटर है उसमें इंटरनेट होना चाहिए। इंटरनेट यहाँ ज़रूरी है।
Unknown. Downloading Microsoft Edge WebView 2 Runtime, Microsoft Edge WebView 2 Runtime Installer Dialog. Downloading Microsoft Edge WebView 2 Runtime. Downloading Microsoft Edge WebView 2 Runtime.
Internet connection इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये Microsoft Edge web view run time ये डाउनलोड करता है, तो ये बहुत ही ज़रूरी कंपोनेंट है DolphinEasyReader का।
Dolphin.
ये इंस्टॉल हो जाएगा। आपके इंटरनेट की स्पीड के अनुसार हो सकता है कि कभी ज़्यादा टाइम लगे इस माइक्रोसॉफ्ट एज वेब व्यू को इंस्टॉल और डाउनलोड होने में, तो आप वेट करिएगा, पूरी प्रोसेस होने तक रुकिए और जैसे ही प्रोसेस ख़त्म हो जाएगी आप सेटअप पे वापस आएंगे और आपको आपका जो NVDA का फोकस है वो क्लोज बटन पे चला जाएगा।
Close button focused Alt plus C. Installation completed successfully.
ये इंस्टॉलेशन कंप्लीटेड सक्सेसफुली ये हमें बोल दिया। क्लोज बटन पे एंटर कर दीजिए।
Close button. Programs. Items view list. Desktop list.
तो ये हमारा इंस्टॉलेशन प्रोसेस ख़त्म हो चुका है।
E. Easy Reader.
और जैसे ही आप इंस्टॉलेशन प्रोसेस ख़त्म करेंगे आप अपने डेस्कटॉप पे एक नया आइकन देखेंगे जिसका नाम है EasyReader.
Recite. Easy Reader 4 of 11.
तो EasyReader के आइकन पे एंटर करने पे आप EasyReader खोल पाएंगे। तो इसके आगे की प्रोसेस यानी कि EasyReader को कैसे ओपन करना और उसे कैसे कॉन्फ़िगर करना और Bookshare में लॉगिन कैसे करना, ये हम अगले वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद।